शिमारू के नई वीडियो के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलें अदालत इस नतीजे पर पहुँची है कि रूपा देवी का कतल मुझरिम राजा नहीं किया है लहाजा अदालत तेरे दफ़ा तीन सो दो ताजिरात हिंद मुझरिम राजा को ठहरी है यो रॉनर इस केस के सिल्सले में मुझे आपसे कुछ कहना है यो रॉनर, मदाखलित के लिए मैं माफी चाहता हूँ और अदालत के सामने एक ऐसे आदमी को पेश करने की अजाज़त चाहता हूँ जिसके बायान से इस फैसले का रुख पदल सकता है और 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 यो रॉनर, मुझेरिम राजा के कातिल साबित होने के सारे सबूत अदालत में पेश किये जा चुके हैं और अब सफाई की कोई गुंजाईशी बाकी नहीं रह जाए जाजा अगर अगर अदालत का थोड़ा सा वक्त बरबाद होने से किसी की जिन्दगी बरबाद होने से बच सकती है एक बेगुना फासी के तखते पर लटकने से बच सकता है तो मेरा खायल है कि अदालत का ये फर्स बनता है कि वो अपना ये फैसला थोड़ी देर के लिए रोकते हैं इजासत है मेरा नाम देवी है वही देवी जिसे आज से बरसों पहले उसके सोतेले बाप ने घर से बाहर निकाल दिया था ताकि वो उसकी मा की जादाद हड़प सके वही देवी जिसे वक्त और हालात ने आज देवा बना दिया है तुम गीता के बीटे हूँ हाँ मैं गीता मा का बेटा हूँ और उसे गीता मा पे जल्म करने वाला आज इंसाफ के कुरसी बैठा है और वो आप है जजसाफ सलील इंसान क्यों मुझे बार बार फोन करके परिशन करते हो इसलिए कि तुम्हेरे गुनाहों का इसास दिला सको वो ऐसास जो तुम्हें चैन से जीने नहीं देगा और इस से पहले कि तुम मर जाओ मैं तुम्हे ऐ खबर सुनाना चाहताओ अब क्छू सी खबर सुनाना चाहते हूँ मरने से पहले क्या तुम अपने बेट शेमिलना पसंद नहीं करोगे बेटा, मेरा बेटा, देखो, देखो, तुम जो भी हो, अगर तुम मालूम है मेरा बेटा कहा है तो उससे मुझे मिला दो, तुम जो भी चाहे मुझे से लेलो, मेरी जिन्दगी लेलो, अगर मुझे एक बार मेरे अपने बेटे से मिला दो इतनी आसानी से नहीं मेंदर परताब उसके लिए तुम्हें सही वक्त का इंतजार करना पड़ेगा देखो, हेलो, हेलो क्या वाद है मेंदर परताब, खेयत? सब तुम्हारे कराए हुए पाप है जिनकी सदा मैं बोकत रहा हूँ हरदवारी, तुमने मेरी खोशाल जिन्दगी को बरबाद कर दिया मेरा सुक्चैन च्छी लिया, मुझे चीते ची मौत की मुँ में डाल दिया रिलेक्स, रिलेक्स मेंदर परताब, होश में आओ तुम्हारी बरबादी का जिम्मेदार मैं नहीं देवा है, उसी एक सांप ने हम दोनों को काटा है मगर फिकर मत करो, हरदवारी के मकारी सारी दुनिया में मशूर है यह अगर सांप को काट ले तो उसका पूरा खांदान तलब तलब के मर जाता है मैं उसकी असलियत पहचान गया हूँ यह देवा और कोई नहीं, बलके तुम्हारे धर्मात्मा जी है क्या? जैं, अगर आप गौर करेंगे तो आपको एसास होगा कि पुलीस की हिरासत से राजू को किस ने छुड़वाया आपके धर्मात्मा जी ने और अब मैंने ऐसा जाल बिछाया है कि यह धर्मात्मा जी सीधे पर्मात्मा के दौर पहुंच जाएंगे एक वार में उसका काम तमाम कर दूँगा मैं नहीं, ऐसा मत करना अगर तुम्हें उसे मार डाला तो मेरे बेटे का पता कैसे चलेगा तुम्हें तुम्हें तुम्हारे बेटे का पता भी चल जाएगा और मुझे मेरा सोना भी मिल जाएगा कल मेरे होटल की ओपनिंग है और उसमें मैं धर्मात्मा जी को चीफ केस्ट यहने मेमाने खुससी के तौर पर बुलवाने वाला हूँ आये आये मिस्टर राजा धर्मात्मा जी नहीं आये आप उनकी फिकर मत कीजिए वो सही वक्त पर सही जगे पहुंच जाते हैं हमने खास तोर पर आप के लिए एक सर्प्राइज आइटम रखा है लेडिज एंड जंडलमेन हमारे खास मेमान के लिए हम पेश करते हैं स्पेशल आइटम राणी किस राणी को आवाज दे रहा है तू जिसकी महबत का गला घोट कर उसे जीते जी मा डाला अब यहां उसकी लाश सलाश कर रहा है चला जो यहां से चला जो यहां से तू इतना गिर सकती है यह मैंने कभी सोचा भी नहीं था गिरा तो तू है राजा जो दौलत की खातिर अपनी बच्पन की महबत को धुगरा कर अपनी जवानी किसी और की खत्वों में डाल दी जो बात बच्पन से लेके आज तक मैंने तुम्हें नहीं पताई वो बात मैं तुम्हें आज बताना चाहता हूं अगर जिन्दीगी में मैंने किसी को चाहा है प्यार किया है तो वो सिर्फ तुम हो राणी तुम राजा क्या हो राजा राजा हम तो फस गए लेकिन सुनो अंजली की जान खत्रे में है पैचाना मुझे तुम देवी हो ना हाँ मैं ही देवी मैं ही धर्मात्म और मैं ही देवा हूँ और इस वक्त तुम लोगों की मौत बंकर यहां खड़ा हूँ मेरी मौत तो मेरे सामने खड़ी है लेकिन देवा तेरी मौत बिलकुल तेरे पीछे खड़ी है पीछे मुड़ कर देख तुम्हारा सारा बयान हम रिकॉर्ड कर चुके हैं बहुत दिनों से तुम्हारी तलाश थी मिस्टर देवा यू अरंडर अरेस्ट मिस्टर ये भी इसका साथ ही है कि रफ्तार कर लो इस अरामसा देखो मिस्टर राजा यू और अरंडर रेस्ट रुख जा राजब रुख जा राजब ए बगड़ लेस्ट को आप प्राज़ एके तो रुख जोप राजब कर दो रुख जो राज़, जली बठट़ कि लुटार भूर अरे रुटारा एल एलुटार कार्वार एलुटार एलुटार वालुटार pendव पूरे यारु यारुमोर नहां यूर उनर, अदालत के सामने अब तक मैंने जितने भी सबूत पेश किये हैं, उनके जरिये सिर्फ एकी बात साबित होती है, रूपा देवी का खूनी राजा है, उनका कातिल राजा है, सिर्फ राजा, इसलिए मेरी अदालत से दर्खास थे, कि मुझरिम राजा को कड़ी से कड़ी सदा दी जाए, इसलिए राजा है, सरकारी वकील के जरिये पेश किये गए तमाम सबूतों और दलीलों के बुनियाद पर, अदालत इस नतीजे पर पहुंची है, कि रूपा देवी का कतल, मुझर मुझरिम राजा नहीं किया है, लहाजा अदालत तेरे दफ़ा 302, ताजिरात हिंद, मुझरिम राजा को ठहरी है, योर अनर, इस केस के सिलसले में मुझे आप से कुछ कहना है, योर अनर, मदाखलित के लिए मैं माफी चाहता हूँ, और अदालत के सामने एक ऐसे आदमी को पेश करने की अजाज़त चाहता हूँ, जिसके बायान से इस फैसले का रुख पदल सकता है, योर अनर, मुझरिम राजा के कातिल साबित होने के सारे सबूत अदालत में पेश किये जा चुके हैं, और अब सफाई की कोई गुंजाईशी बाकी नहीं रह जा जाए, अगर अ पुरासा वक्त बरबाद होने से किसी की जिनदगी बरबाद होने से बच सकती है, एक बेगुणा फासी के तखे पर लटकने से बच सकता है, तो मेरा खःल है कि आदालत का यह फर्ज बनता है, कि वो अपना यह फैसला थोड़ी देर के लिए रोकते है, एजाज़त है मेरा नाम देवी है वही देवी जिसे आज से बरसों पहले उसके सोतेले बाप ने घर से बाहर निकाल दिया था ताकि वो उसकी मा की जादाद हड़प सके वही देवी जिसे वक्त और हालात ने आज देवा बना दिया है तुम गीता की बीटे हूँ? हाँ मैं गीता मा का बेटा हूँ और उसे गीता मा पे जुल्म करने वाला आज इंसाफ के कुर्सी में बैठा है और वो आप है जट सहाब और आज किसमत का फैसला देखिए जट सहाब उसे गीता मा का बेटा आज इस कटेरे में खड़ा है अदालत के मुझे बंकर राचा मेरा बीटा मत कहो अपनी गंदी जबान से मुझे बेटा तुम्हारा बेटा तो उसी दिन मर गया था जब उसने जेल की सलाकों के पीछे जनम लिया था तुम्हारा बेटा तो उसी दिन मर गया था जब उसकी बेगुना मा इसी अदालत में चीक चीक करके रही थी कि मैं बेकसूर हूँ और उसे खीचकर बंद कर दिया गया तुम्हारा अंदा कानून पत्थर बंद के देखता रहा तो आज ये पत्थर मोम केसे बन गया अरे इंसाफ का चोगा पहन कर बेंसाफी करने वाले शैतान आज मैं तुमसे कहता हूं कि ये खून मैंने नहीं किया लेकिन तेरे सारे सबूट तेरे सारे गवा मेरे खिलाफ है तो सुना दे अपने मुकदमे का फैसला चाहा दे मुझे फासी के तक्ते पर ताके हर पल, हर घड़ी, तेरा जमीर, तेरी आत्मा तुझे मौत की सजा सुनती रहे इंसाफ के कुर्सी बे बैठ कर सारी दुनिया के साथ इंसाफ करने वाले अगर कर सकता है तो कर, इंसाफ अपने लहू से यह आगर, मैं अड़ोकेर अंजली मुझरिम राजा के लिए, डिफेंस लोयर की हैसे से पेश होने की इजाज़त चाहती हूँ यह रहा मेरा वकालत नमा यू के पुरसीद, यूर अगर, मिस्टर देवी के बयान ने, इस केस को एक नया मोर दे दिया है मुल्जिम राजा, आपका अपना बेटा है, आपका अपना खून है इसलिए आपको इस केस का फैसला करने का कोई हक नहीं है मैं अदाला से दर्खास करती हूँ, कि इस मुकदमे के लिए एक नया जज़ज़ पॉइंट किया जाए मुझे ना तो इस मुकदमे का फैसला करने का कोई हक है और ना ही इस कुर्सी पर बैठने का कोट इस आज़ज़ आज़ज़, थैंक यू कारवाई शुरू की जाए ये केस आइने की तरह बिलकुल साफ है, यूर ओनर जबके खुद मुझरिम राजा ने अपना जुर्म कबूल कर लिया है तो सफाई की कोई गुझाईश बाकी नहीं रह जाए गुझाईश है, यूर ओनर इसमें राजा की जूर कोई मजबूरी रही होगी जिसकी वज़ास से वो अपना जुर्म कुबूल करने के लिए मजबूर हो गया यूर ओनर, हुआ ऐसा था कि जिस वक रूपा देवी का खून हुआ उस वक बंगले के अंदर एक ऐसा चश्मदीद गवा मौजूद था जिसने अपनी आँखों से देखा कि जिस वक राजा बंगले के अंदर दाखिल हुआ खूनी अपना काम करके फरार हो चुका था अगर ऐसा कोई गवा मौजूद है तो मेरी फादिल वकील उसे अदालत में पेश क्यों नहीं करती मैं हूँ वो चश्मदीद गवा जिसने अपनी आँखों से खूनी को खून करते हुए देखा है यार अनर तो आप बताईए ये खून किस ने किया है जूरूर बताऊंगी यार अनर लेकिन मेरी अदालत से दर्खास्त है कि मुझे दस मिनट की महलत दी जाए मुझे यकीन है कि हूनी खुद अपने आपको कानून के हवाले कर देगा अदालत आपको वक देती है अदालत आपको अदालत के सामने नहीं आया दस मिनट होने में यार अनर अभी पास सेकिंड बाकी है चार तीन दो एक और ये रहा आपका मुझरिम आपको भास से एका मुझरिम भास तो भास सीज के बाद से में आपको फिर बादारी नहीं जापको भास से विरत आपको भास से जेंदेए Your Honor, मैं महिंदर परताब सिंग, एक्स हाई कोर्ट जज, कबूल करता हूँ, कि रूपा का कातिल मैं ही हूँ मैंने ही रूपा का कातिल किया मिश्टर महिंदर परताब, ये बयान आप अपने होश और हावास में दे रहे हैं होश और हावास Your Honor, अफसोस तो यही है, कि बरसों बाद मैं अपने होश और हावास पर काबू पा सका हूँ बरसों तक मैं कुछ लोगों के हाथों का खिलोना बना रहा बरसों तक मक्तुला रूपा और अपने दोस्त नूमा हरदवारी लाल जैसे दुश्मन के हाथों की कटपुत्ली बना रहा जब मुझे मालूम पड़ा कि रूपा कई लोगों की जिन्दगिया बरबाद कर चुकी है और हरदवारी लाल मेरा तोस्त नहीं दुश्मन है तो मैं पश्तावे की आग में चलता रहा और फिर एक दिन अचानक एक फाइव स्टार होटल से रानी का टेलिफोन आया अंजली की जान खत्रे में है जिम्मी के प्लैन के मताबिक रूपा अंजली को लेकर उसके होटल जाएगी और वहां उसके शादी जिम्मी से जबरदस्ते करवा दी जाएगी क्या आप जहरीली नागिम बरसों से तु मेरे खानदान को डस्ती आई है लेकिन आज जो जहर तेरे दिमाग में भड़ा है मैं सब जाग्या हूँ इससे पहले कि तु मेरी बेटी को डसे मैं तेरा सर हमेशा हमेशा के लिए कुछा करणतूँगा मैं इसना नहीं जाएगा रुग्याओ इसना नहीं जाएगा लाएगा फ्लिटना अचिप अगयाज़ा है कि अपनी बेटी अंजली की जान बचाने के लिए मैंने रूपा का कतल कर दिया जिसका इल्जाम मेरे बेटे राजा के सर पर आया मैं तो मुझरिम हूँ ही कोई भी सजा भुकतने को तैयार हूँ यौर अनर पर मुझे मुझरिम बनाने के पीछे फर्दोारी लाल और चिम्मी का हाथ है इनके अपराद इतने गिनोने हैं कि मैं दर्खवास करता हूँ कि ने कड़ी से कड़ी सजा दी जाए अवार हाई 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 बढ़कते हैं क्यों और बोलता हूं न जर्ट जजाब ये इ является सच है के सारे फसाद की जड़ मैं हूँ दरसल क्या है के बर्सों पहले में सड़क की किनारे बैटकर टायर के पंक्शर बनाया करता था और लोगों की जिंदिया पंक्चर कर दिया करता था लोगों के घर बर्बाद कर दिया करता था और मुकदर की बात देखिए आथ तक्दीर के नोकीले के ले ने मेरे जिन्दगी बर्बाद करके पंक्चर करके रगती यह जितने भी मुकदमे यहां चल रहे हैं इन सब के पीछे मेरा हाथ हे, हर कतल के पीछे मेरा हाथ है मेरे साथ ये जोisance रंगेली बान वाजे जो बैटा बैठा है उसका सबसे बड़ा हात है, हम दोने को सक्स से सक्स स्ज़ादी जाए फांसी से बढ़कर कोई स्ज़ा होतों वो दे दीजिए हरदवारी लाल और उसके बेटे जिमी को गिरफतार कर लिया जाए जिमी को गिरफतार करना इतना असान नहीं है किरी नहीं है जाए जाए Mimsham! Mimsham, Mimsham! Ra, Raja! शायद, शायद मैंने दुनिया में इसली जनम लिया, कि तुम्हें इंसाफ दिला सको, लेकिन कभी कभी इंसाफ, उसे आई की जगह, अपने खुन, अपने खुन से लिखना पड़ता है, वो, वो मैंने अपने खुन से लिख दिया राजा, नहीं जिंदगी, और रानी तुम् मो, मो बाराख झाल